हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार। हमारे यूट्यूब चैनल यू केयर में आपका स्वागत है। मैं हूं निधि और आज की इस वीडियो में आपके लिए एक बहुत ही मोस्ट एंड सेंसिटिव टॉपिक लेकर आई हूं। दोस्तों, कान में मैल जमना आम बात है, लेकिन अगर आपके कान में बहुत ज़्यादा मैल जम जाता है तो इससे लोगों को घृणा भी होती है और आपका कान भी असुरक्षित हो जाता है। कान में मैल जमने की वजह से आपको कम सुनाई देना और कान में मैल जमने की वजह से इन्फेक्शन भी बढ़ सकता है। बहुत से लोग कान से मैल निकालने के गलत तरीके आजमाते हैं, जिससे कि कान की समस्याएं होना स्टार्ट हो जाती हैं। कान में तेज़ दर्द होने लगता है, कान का पर्दा फट जाता है। अगर आप कान के साथ ज़ोर ज़बरदस्ती करते हैं तो आपके कान को कई सारी समस्याओं का सामना करना पड़ता है। इसलिए दोस्तों, कभी भी कान के साथ ज़ोर ज़बरदस्ती करके कान की सफाई ना करें। आज की इस वीडियो में हम आपको कान का मैल बाहर करने के सबसे आसान और सबसे सुरक्षित तरीके बताएंगे। साथ ही इन नुस्खों को इस्तेमाल करके आप कान के मैल को बहुत ही आसान तरीके से साफ कर पाएंगे। लेकिन इससे पहले आपको बता दें, कान में मैल जमना भी अच्छा होता है। कान में जमा मैल बाहरी डेड सेल्स, फैट सेल से बनता है, जिसे इंग्लिश में ईयर वैक्स भी कहते हैं। जब ये मैल कान में होता है तो ये बाहरी गंदगी, धूल, प्रदूषण और मिट्टी के छोटे-छोटे कणों को कान में जाने से रोक देता है, जिससे कि कान पूरी तरह से सुरक्षित रहते हैं। लेकिन ज़्यादा मात्रा में अगर आपके कान में मैल जम जाए तो इससे ना सिर्फ आपके कान को सुन, सुनाई ना देने की समस्या, बल्कि कान में जमने वाला मैल औरों को और आपको घृणित भी करता है। इसलिए आज की इस वीडियो में बहुत आसान तरीके आपको बताएंगे, जिसकी मदद से आप कान में जमे मैल को बड़ी आसानी से साफ कर पाएंगे। पर वीडियो शुरू करने से पहले अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन को दबाना मत भूलें। साथ ही साथ वीडियो को लाइक एंड शेयर भी ज़रूर करें। तो कान को साफ करने का सबसे पुराना और सबसे सटीक तरीका है बादाम का तेल। कान में दो से तीन बूंद बादाम के तेल की डालकर कान को उसी दिशा में रखें और इससे कान की खोंट गल कर बाहर निकल जाती है। कुछ टाइम तक बादाम के तेल को कान में ऐसे ही पड़ा रहने दें और उसके बाद ईयरबड की हेल्प से रुई की मदद से कान की सफाई कर लें। दूसरा तरीका हाइड्रोजन पेरोक्साइड। ये कान के मैल को बाहर करने का सबसे फास्ट तरीका है। अगर आपके कान में बहुत ज़्यादा मैल जमी है तो हाइड्रोजन पेरोक्साइड कान में जमे मैल को गला कर बाहर कर देता है, जिससे रुई की मदद से आप आसानी से अपने कान के मैल को बाहर कर सकते हैं। एक चम्मच पानी में दो से तीन बूंद हाइड्रोजन पेरोक्साइड मिलाकर कान में डाल दें और रुई लगा दें। इसके कुछ मिनट बाद ही कान का जमा मैल बाहर आना शुरू हो जाएगा और फिर आप कॉटन की मदद से कान की सफाई कर सकते हैं। ये हाइड्रोजन पेरोक्साइड कान की सफाई का सबसे फास्ट तरीका तो है, लेकिन इसका ज़्यादातर इस्तेमाल करने से आपको नुकसान हो सकता है। इसलिए इसका कभी भी ज़्यादा मात्रा में इस्तेमाल ना करें और महीने में सिर्फ एक बार ही इस तरीके से अपने कान की सफाई करें।
तीसरा तरीका आपको बताते हैं जो कि सबसे सरल है और इसका कोई भी नुकसान नहीं है। शुद्ध सरसों का तेल हल्का गुनगुना कर लें और इसको कान में डाल दें। कान में डालने के बाद साइड से रुई लगाकर इसको पूरी रात के लिए छोड़ दें। ये नुस्खा आपको रात में आजमाना है। रात में कान में सरसों का तेल डाल दीजिए और सुबह में रुई की मदद से कान की सफाई कर लें। रात भर सरसों का तेल कान में रहने के कारण कान का मैल गल जाएगा और सुबह इसको आप आसानी से साफ कर पाएंगे। इसका कोई साइड इफ़ेक्ट भी नहीं है और इसको महीने में एक बार आपको ज़रूर इस्तेमाल करना चाहिए। दोस्तों, कान की सफाई महीने में एक बार ज़रूर करनी चाहिए और ये सबसे आसान और सुरक्षित तरीके हैं जो कि मैंने आज की इस वीडियो में आपसे शेयर किए हैं। तो समय-समय पर कान की सफाई करते रहें, इससे आपके कान सुरक्षित रहेंगे, कान में जमा मैल भी बाहर आ जाएगा। तो दोस्तों, उम्मीद है कि आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो इसको लाइक शेयर ज़रूर करें। धन्यवाद।